कोतवाली क्षेत्र की 24 वर्षीय विवाहिता को अगवा कर गेंगरेप, महिला थाने में मामला दर्ज। चौबीस साल की एक विवाहिता की जिंदगी को उसके ही एक फ्रेंड ने नर्क बना दिया। पीड़िता की रिपोर्ट पर Churu के महिला थाने में नामजद आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज हुआ है। महिला थाना पुलिस ने विभिन्न संगीन धाराओं में मामला दर्ज कर पीड़िता का राजकीय भर्ती अस्पताल में मेडिकल करवाया। महिला थाना एसआई सुमन शेखावत ने बताया कि कोतवाली क्षेत्र की 24 वर्षीय विवाहिता ने रिपोर्ट दी कि निकाह के पहले से ही उसकी आदिल नाम के युवक से दोस्ती थी। 27 फरवरी 2022 को आदिल ने लाल घंटाघर के पास एक होटल से उसे फ़ोन किया और मिलने के लिए होटल के कमरे में बुलाया, जहां होटल के कमरे में ले जाकर कॉफ़ी में नशीला पदार्थ मिलाकर उसे पिलाया गया, जिससे वह बेहोश हो गई। बेहोशी की हालत में आदिल ने उसके साथ रेप किया और अश्लील वीडियो बना लिया। उसे होश आने पर आरोपी ने धमकी दी कि किसी को बताया तो वीडियो वायरल कर देगा। आदिल ने उसी दिन होटल के कमरे में दोबारा रेप किया। सामाजिक बदनामी के डर से इसके बारे में किसी को कुछ नहीं बताया। शाम को आरोपी ने फ़ोन किया कि तुम कल अपना ससुराल छोड़कर मेरे पास आ जाना, मैं तेरे साथ निकाह कर लूँगा, वरना कल की तारीख में तुम्हारा वीडियो वायरल कर दूंगा। आदिल की धमकी से डरी हुई महिला ने 28 फरवरी को अपना ससुराल छोड़ दिया। आरोपी उसे जयपुर ले गया। जयपुर से अहमदाबाद, अहमदाबाद से बीकानेर, उज्जैन, आगरा, अजमेर आदि जगहों पर आरोपी ने होटलों में ले जाकर उसकी इच्छा के खिलाफ हवस का शिकार बनाया। तेरह मार्च को आदिल उसे झुंझुनू ले गया, जहां पार्षद अब्बास ने कार में अकेला पाकर अश्लील हरकतें की। इसके बाद आरोपी उसे चिड़ावा ले गया, जहां रात को आदिल के रिश्तेदार अकरम ने उसके साथ जबरदस्ती रेप किया। जब वह रोने लगी तो आदिल भी वहां आ गया। आदिल और अकरम ने उसके साथ मारपीट की और जान से मारने की धमकी देते हुए सात दिनों तक दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दिया। महिला थाना पुलिस ने आईपीसी की धारा तीन सौ छियासठ, तीन सौ तेईस, तीन सौ चौवालीस, तीन सौ चौवन, तीन सौ छिहत्तर टू एन, तीन सौ छिहत्तर डी, पाँच सौ छः और एक सौ बीस बी में मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।